कोरोना वायरस देश में फिर से पैर पसारने लगा है और एक बार फिर महाराष्ट्र सबसे ज्यादा इसकी चपेट में आ रहा है। इसीलिए महाराष्ट्र सरकार ने नाइट कर्फ्यू, संपूर्ण लॉकडाउन जैसे नियम लागू किए हैं। साथ ही मुंबई में कोरोना गाइडलाइंस को ना फॉलो करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के आदेश भी दिए हैं। इसीलिए टीवी और बॉलीवुड एक्ट्रेस Gauhar Khan के खिलाफ BMC ने FIR दर्ज कर ली है। जी हां, Gauhar Khan पर कोरोना वायरस पॉजिटिव पाए जाने के बाद गाइडलाइंस का अनुपालन न करने का आरोप लगाया गया है। BMC का कहना है कि Covid19 की गाइडलाइंस सभी के लिए एक समान है। गाइडलाइंस के नियम सभी लोगों पर समान रूप से लागू होंगे। ऐसे में हम आग्रह करते हैं कि सभी वायरस को हराने में हमारा साथ दें। बता दें, बॉलीवुड में कोरोना इस समय कहर बरपा रहा है। रणबीर कपूर, डायरेक्टर संजय लीला भंसाली, आशीष विद्यार्थी, नील भट्ट और ऐश्वर्या शर्मा सहित कई सितारे कोरोना वायरस से पीड़ित पाए गए हैं। ऐसे में अब सवाल उठता है, जिन बॉलीवुड सितारों से लोग प्रेरित होते हैं, ऐसे में जब वही ऐसी हरकत करेंगे तो आम लोगों पर इसका क्या कुछ असर होगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए Newz World India.